तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया 9 फरवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। मूवी में Shahid Kapoor, Kriti Sanon, धर्मेंद्र और डिम्पल कपाड़िया लीड रोल में हैं। फिल्म का निर्देशन अमित जोशी और आराधना शाह ने किया है। कृति सेनन को लंबे समय से एक अदद हिट का इंतजार है, लेकिन लंबे समय से वह फिल्में तो कर रही हैं लेकिन कामयाबी उनसे दूर छिटकती जा रही है। वहीं Shahid Kapoor को भी कबीर सिंह के बाद हिट चाहिए। आइए जानते हैं तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया इन दोनों कलाकारों के लिए क्या चमत्कार करेगी और कैसी है फिल्म। Shahid Kapoor और कृति सेनन की तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया की कहानी एक रोबोट की है। ये रोबोट कृति सेनन है और Shahid Kapoor को इससे प्यार हो जाता है। फिर Shahid Kapoor अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए इसे अपनी फैमिली के पास लेकर जाता है। वो नहीं जानते कि वो एक रोबोट है। इस तरह कई कंफ्यूजन होती है और कमज़ोर वन लाइनर्स के जरिए हंसाने की कोशिश की जाती है। फर्स्ट हाफ जैसे तैसे कट जाता है लेकिन दूसरे हाफ में देखने वाला ही हौंफने लग जाता है। कुल मिलाकर कमज़ोर कहानी के जरिए फिल्म को बढ़ाने की कोशिश की गई, लेकिन ये फिल्म कहीं नहीं जाती है और अंत आते आते दिमाग की बत्ती बुझा देती है। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया के डायरेक्शन की बात करें, अमित जोशी और आराधना शाह ने एक प्रासंगिक विषय को चुना, लेकिन उसमें सही से रंग नहीं भर पाए। डायरेक्शन भी काफ़ी औसत रहा है। सबसे बड़ी बात फिल्म की स्क्रिप्ट काफ़ी कमज़ोर रही, जिस वजह से फिल्म किसी भी मोर्चे पर उठ नहीं सकी। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया एक्टिंग के मामले भी बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं जगाती है। कृति सेनन ने काफ़ी कोशिश की है सिफ्रा के किरदार को निभाने की, लेकिन वह कुछ भी यादगार नहीं कर पाती हैं। Shahid Kapoor इस कैरेक्टर में जमते नहीं हैं और एक्टिंग के मामले में कहीं कहीं आउट हो जाते हैं। इस तरह जिस तरह की केमिस्ट्री की उम्मीद शाहिद कृति से थी, वह देखने को नहीं मिलती है। शाहिद कृति सेनन की फिल्म की कहानी कमज़ोर है। स्क्रिप्ट के मोर्चे पर भी मूवी पूरी तरह निराश करती है। डायरेक्शन भी औसत है। वहीं लीड स्टार्स की केमिस्ट्री रंग जमाने में नाकाम रही है। एक्टिंग देखकर भी निराशा हाथ लगती है। कुल मिलाकर तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया ऐसी फिल्म है जो दिमाग की बत्ती बुझा देती है और इतना थका देती है कि सोचने समझने की बैटरी डाउन कर देती है।